तो आज चर्चा के तहत हम देश प्रदेश की सीमा से बाहर जाकर एक बार फिर अंतर्राष्ट्रीय विषय पर बात करेंगे। और अंतर्राष्ट्रीय विषय पर जो बात करेंगे वह एक बार फिर रूस और ukraine युद्ध के संदर्भ में बात करेंगे। हालात दिन पर दिन भयावह होते जा रहे हैं। जिस प्रकार का घटनाक्रम पिछले एक डेढ़ हफ्ते के बीच में रूस ukraine युद्ध के संदर्भ में घटित हुआ है, उससे ये आशंका प्रबल हो गई है कि कहीं हमारे कदम तीसरे विश्व युद्ध की ओर तो नहीं बढ़ रहे। ये बात इसलिए महत्वपूर्ण हो जा रही है कि पिछले कुछ समय में ऐसी खबरें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मीडिया में शाया हुई थी कि ukraine ने पलटवार रूस के संदर्भ में किया है, अपने एक बड़े इलाके को उसने रूस से छीनने में सफलता हासिल की है। पर इसके उलट रूस का ये दावा था कि वह अपनी योजना के तहत ठीक तरीके से काम कर रहा है और ukraine को सबक सिखा रहा है। इन सब के बीच में जो घटनाक्रम घटित हुआ वो ये है कि क्रीमिया जो रूस का हिस्सा बना हुआ है, उस पर एक महत्वपूर्ण पुल पर हमले के संदर्भ में घटनाक्रम घटित हुआ और उस घटनाक्रम के बाद पलटवार करते हुए रूस ने मिसाइल की झड़ी लगा दी है। नतीजा ये हुआ कि जेलेंस्की एक बार फिर जी सेवन देशों के बीच में पहुंच गए। जी सेवन के देशों ने बैठक की और उसके बाद बड़े पैमाने पर हथियारों के आपूर्ति ukraine को उपलब्ध कराने में सहमति व्यक्त की। इसके तहत सबसे बड़ा घटनाक्रम ये हुआ है कि जर्मनी के द्वारा एक बेहद उन्नत किस्म का एयर डिफेंस सिस्टम जो हवा में ही मिसाइलों को नष्ट करने में सक्षम है, ukraine को उपलब्ध कराया। वह इतना एडवांस सिस्टम जर्मनी की स्वयं की सेना के पास नहीं है जो ukraine को उपलब्ध करा दिया गया। अगर पश्चिमी देश इस स्तर पर उतरकर ukraine की मदद में खड़े होंगे तो क्या ये आशंका प्रबल नहीं होती है कि रूस बचाव में परमाणु हथियारों का इस्तेमाल कर सकता है? जिस तरीके से अमेरिका और कुछ पश्चिमी देश एकजुट होकर अब ukraine के युद्ध में अप्रत्यक्ष रूप से कूद पड़े हैं, उसके बाद अगर ये आशंका विश्व मंडल पर आ गई है कि एक बार फिर दुनिया तीसरे विश्व युद्ध की दिशा में आगे बढ़ रही है, तो ये बेमानी नहीं है। तो क्या कुछ आगे आने वाले समय की संभावनाएं हैं, कैसे इसे रोका जा सकता है, कैसे इसमें कहीं कोई कमी लाई जा सकती है, इस पर हम विशेषज्ञों के साथ में बात करने की कोशिश करेंगे। तो जुड़िएगा मेरे साथ इस अहम मसले पर जो पूरी दुनिया के संदर्भ में महत्वपूर्ण है, आज रात आठ बजे चर्चा में INH और जनता टीवी।